नमस्कार दोस्तों, ब्रेक के बाद एक और फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं जो रेगुलर स्टूडेंट है उनका सेमेस्टर सेकंड का लोक प्रशासन का पेपर होने वाला है, भारत सरकार एवं प्रशासन। ये बुक का मिलान कर लीजिए बड़े तरीके से। यदि आपके एडमिट कार्ड में भारतीय सरकार एवं प्रशासन दे रखा है तो ये वीडियो आपके लिए अत्यंत इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में अपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर बात करने वाले हैं। आपके एडमिट कार्ड में दे रखा होगा, पास कोर्स के लिए है, इंडियन गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर में ये बुक चलती है। तो इसका सिलेबस पर सबसे पहले तो अपन बात करेंगे, उसके बाद में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता दूंगा, शॉर्ट क्वेश्चन और जो बड़े क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपके सामने दिख रहा है। ये पेपर है ना जो आप रेगुलर स्टूडेंटों का 120 अंकों का होने वाला है, जिसमें और बाकी के 30 अंक मिड टर्म एग्जाम के हो जाते हैं, तो टोटल 150 अंकों का ये हो जाता है। 120 में से आपको 48 अंक लाने हैं पास होने के लिए। कितने में से? 120 में से। और जो नॉन कॉलेज के स्टूडेंट है उनका 150 अंकों का पेपर हो जाता है। इसके बाद में यहाँ पर सबसे पहले है ना जो अपना मोटी मोटी बातें और जान लेते हैं। चलो सिलेबस पर डायरेक्ट आ जाते हैं। यहाँ पर है ना जो 4 इकाइयों में आपके जो पेपर है इसको बांटा गया है। यहाँ पर पहली जो इकाई है उसमें मौर्य काल, मुगल काल तथा ब्रिटिश काल के दौरान भारतीय प्रशासन का विकास, यानी भारतीय जो प्रशासन है, भारत में प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन का विकास 3 काल में हुआ, मौर्य काल में, मुगल काल में और ब्रिटिश काल में, अलग अलग तरीके से हुआ। तो इसको बढ़िया तरीके से करना है और इस पर क्वेश्चन भी है। संविधान सभा का निर्माण, भारतीय संविधान का दर्शन तथा इसकी प्रमुख विशेषताएं, संघीय विधायिका संगठन, शक्तियां एवं कार्य, प्रशासन पर विधायिका का नियंत्रण। तो ये सारी सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। इसके बाद में सेकंड जो यूनिट आ जाती है संघीय कार्यपालिका, जिसमें राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद की स्थिति क्या है, शक्ति एवं कार्य, केंद्रीय सचिवालय, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं प्रधानमंत्री कार्यालय का संगठन एवं कार्य, मंत्रिमंडल सचिव की भूमिका एवं महत्व, प्रशासन पर कार्यपालिका का नियंत्रण। ठीक है। सेकंड यूनिट में भारतीय न्यायपालिका, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय की संरचना, शक्ति एवं कार्य उसके, न्यायिक समीक्षा तथा न्यायिक सक्रियता क्या है, लोकहित याचिका, न्यायिक नियुक्ति प्रक्रिया, प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण। और चौथा है इसमें अपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर चलते हैं। लघुत्तरात्मक प्रश्न आपके आने वाले हैं और ये लघुत्तरात्मक प्रश्न सारे के सारे मैंने डाल दिए हैं। ये कहाँ से आप देखोगे, Telegram group Dhairya study point के नाम से है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर मैं PDF डाल दूंगा। ये सारी की सारी आपको परेशानी ना हो, ठीक है। वैसे पढ़ने में बहुत परेशानी होती है तो मैं डायरेक्ट ये PDF डाल दूंगा। ये छोटे क्वेश्चन है, इसको बढ़िया तरीके से आपको तैयार करना है।
ये बढ़िया तरीके से आपको तैयार करना है। ये टोटल कितने क्वेश्चन है, लास्ट में चलता हूँ डायरेक्ट। ये टोटल है ना जो 91 क्वेश्चन है, इससे बाहर नहीं जाएगा, बढ़िया तरीके से पढ़ोगे तो ठीक है। इसके बाद में चलते हैं बड़े क्वेश्चनों पर। बड़े क्वेश्चनों पर पहला क्वेश्चन है, भारतीय प्रशासन के विकास पर एक लेख लिखिए। भारतीय प्रशासन की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की विवेचना कीजिए। तो आपको पता है इसमें यानी विकास दर्शाया जाएगा कि भारत में प्रशासन का विकास कैसे हुआ। इसमें तीनों कालों में मौर्य काल, मुगल काल और ब्रिटिश काल में किस प्रकार वो सारी की सारी चीजें इसमें समझाई जाएंगी। तो इसकी थ्योरी है ना जो मैं इसी पीडीएफ में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ अभी, तो इसी पीडीएफ में आगे आपको मिलेंगे सारी सारी क्वेश्चनों के आंसर। संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, उसने अपना कार्य चलाने में क्या बाधाएं पड़ी, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है। ये संविधान सभा के उद्देश्य पूछ सकता है या किसी प्रकार से दे सकता है, तो इसको बड़े तरीके से करना आपके सिलेबस में दे रखा है। इसके बाद में राष्ट्रपति के चुनाव शक्तियां एवं भूमिका की व्याख्या कीजिए। राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार होता है, उसके पावर्स क्या हैं और उसका रोल क्या है, ये किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री के कार्य शक्तियां एवं भूमिका का विवेचन कीजिए। तो वही चीज आ रही है यहाँ पर, प्रधानमंत्री की पावर पूछ लिए, उसके कार्य पूछ लिए, उसके रोल पूछ लिए, तो कितनी बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री के पद के विशेष संदर्भ में संघीय मंत्रिपरिषद की शक्तियों, कार्य एवं संगठन का वर्णन कीजिए। इसके बाद में 16वां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारत सरकार के केंद्रीय सचिवालय के संगठन एवं कार्यों की विवेचना कीजिए। तो केंद्रीय सचिवालय जो है वो किस प्रकार कार्य करता है, इसमें कौन कौन सदस्य होते हैं, उसके कार्य क्या हैं, वो पढ़ना पड़ेगा आपको। इसके बाद में भारत में लोक प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण के क्षेत्र, साधन एवं सीमाओं की विवेचना कीजिए। इसके बाद में भारत के नियंत्रक तथा महालेखा परीक्षक की नियुक्ति, शक्तियां, कार्यों व भूमिका का परीक्षण कीजिए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन किसी प्रकार से आ सकता है, बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इसके बाद में लास्ट क्वेश्चन है, लोकपाल के कार्यों एवं भूमिका का वर्णन कीजिए। लोकपाल पर निबंध भी लिखवा सकता है, छोटे रूप में भी लिखवा सकता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इनके ये सारे के सारे आंसर हैं, नंबर वाइज से ये सारे के सारे आंसर डाल दिए हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात, यदि आपको लोक प्रशासन का यदि पेपर मिल जाता है तो आपको क्या करना है, उसको बढ़िया तरीके से सोल्व करना है, उसको बढ़िया तरीके से सोल्व करना है, क्योंकि उससे भी क्वेश्चन रिपीट होंगे, तो वो बढ़िया तरीके से आपको करना है।